आज हम बात करने वाले हैं motion under the central conservation force के बारे में। ये जो है बीएससी सेकेंड ईयर का ये सेकंड चैप्टर है फर्स्ट यूनिट का, जिसका नाम है hindi में केंद्रीय संरक्षी बलों के अंतर्गत गति। हमने अभी तक गति देखी है, अब सेंट्रल फोर्स के अंतर्गत देखेंगे, सॉरी सेंट्रल conservative force के अंतर्गत गति को देखेंगे। तो संरक्षी बल क्या है, सबसे पहले देखते हैं संरक्षी बल। इसको कहते हैं conservative force कहते हैं इंग्लिश में। तो किसी कण को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य कण के मार्ग पर नहीं बल्कि कण की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति पर डिपेंड करे तो उसे conservative force कहते हैं, संरक्षी बल कहते हैं। तो संरक्षी बल के लिए जो कार्य की गणना करनी है अपने को, तो इसके लिए मानते हैं कि ए से बी तक हमको जानी है, जिसके लिए हम ए पी बी मार्ग का अनुसरण कर सकते हैं या तो ए क्यू बी के मार्ग का अनुसरण कर सकते हैं। हम दोनों द्वारा जब कोई भी मार्ग यूज़ करें हमको जो है किया गया कार्य एक ही मिलेगा। और कार्य इज इक्वल टू हम जानते हैं कि फोर्स इंटू displacement होती है, अर्थात बल इंटू विस्थापन। क्योंकि ए से बी तक जानी है इस वजह से हमने इंटीग्रेट कर दिया है ए से बी तक। सो अब देखिए इसको हम कुछ इस प्रकार से भी डिनोट कर सकते हैं, F of sorry integration A to B F into D R is equal to A to B integrate हुआ है एफ इंटू डी आर, ठीक है। तो इसने सबसे पहले जो है ए पी बी पथ को अनुसरण की, ए पी और ये बी, मतलब इस पथ से गई है, ठीक है। उसके बाद दूसरी जो पथ इन्होंने यूज़ की ए क्यू बी, तो ये दोनों पथ में जो किया गया कार्य है हमको एक ही मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं तो टोटल या नेट वर्क अपने को क्या मिलेगा, तो इसके लिए देखिए, मान लीजिए कोई पॉइंट ए से बी तक हम जाते हैं और पॉइंट ए से बी तक जाने में हम ए पी बी मार्ग का अनुसरण किए हैं और डब्ल्यू कार्य किए हैं, तो उस कार्य को हम लिखते हैं ए पी बी, ठीक है। और हम बी क्यू ए मार्ग से वापस आए हैं लौट कर, यानी कि हम ए क्यू ए पी बी से गए और बी क्यू ए से आए, इधर से गए इधर से आए, ठीक है। सो ऐसे में अपने को फोर्स वर्क कितना मिलेगा हमको ये बतानी है। तो देखिए F sorry W B Q A is equal to W A P B, इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। सो टोटल वर्क जब आएगी यानी कि A B P feet Q A, तो टोटल अपने को वर्क मिलेगी W A P B plus W B Q A. अब देखिए जो टोटल वर्क अपने को इसमें मिलेगी वो होगी F of D R, sorry vector F into vector D R is equal to zero. अतएव जो बल द्वारा, वह बल जिसके द्वारा कण को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो किया गया पूर्ण कार्य है वो हमको शून्य मिलता है, वही संरक्षी बल होता है। ये हम इजीली फिजिक्स की डेफिनेशन से जानते हैं, फिजिक्स में वर्क की डेफिनेशन से, कि जब तक किसी बल लगाने के पश्चात हमको विस्थापन ना मिले तब तक हम उस चीज़ के लिए कार्य को नहीं मानते। इस आधार पे हम कह सकते हैं कि जब विस्थापन अगर हमको शून्य मिल गई, मिली है डी आर, सो उस कण के लिए जो वर्क का मान होगा वो ज़ीरो होगा। फॉर एग्जांपल के लिए देखिए Gravitational force इसका अच्छा उदाहरण है। दूसरा एग्जांपल आप स्थिर वैद्युत कूलाम्ब के जो नियम हैं वो भी इसमें एप्लीकेबल हैं, ठीक है। अब बात करते हैं non conservative force. Second part आता है non conservative force. तो non conservative force वो फोर्स होता है जिसमें किसी कण को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो किया गया कार्य है वो मार्ग पर डिपेंड करता है, मार्ग पे डिपेंड करता है, तो उसको हम कहते हैं संरक्षी बल। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हो घर्षण बल। घर्षण बल के लिए देखिए, अगर आप जो है किसी खुरदुरी मेज में अलग-अलग ब्लॉक हैं और उस अलग-अलग ब्लॉक से किसी छर्रे को या कंचे को गिराइए तो जो छर्रा है वो अलग-अलग मार्ग का अनुसरण करके अलग-अलग टाइम पे गिरेगा, अर्थात इनके द्वारा जो तय की गई दूरी है वो अलग-अलग मिलेगी। सो ऐसे में हम कह सकते हैं कि यहाँ पे विस्थापन शून्य नहीं है, यानी कि जो डिस्टेंस है वो शून्य नहीं मिलेगी। तो वस्तु द्वारा जो हमको ये कुछ ना कुछ कार्य अवश्य ही मिलेगा, इसी को हम जो है non conservative force के नाम से जानते हैं।
अब
बात करने वाले हैं संरक्षी बल और ग्रेडियंट, संरक्षी बल और ग्रेडियंट स्थितिज ऊर्जा के बारे में। तो ये एक थ्योरम है एक्चुअल में जो ये कहती है कि संरक्षी बल स्थितिज ऊर्जा की ऋणात्मक ग्रेडियंट के बराबर होती है, अर्थात vector F is equal to minus gradient U, या इसी को हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं माइनस डेल और ये यू, जो बेसिकली एग्ज़ाम में आता ही है इस टाइप का क्वेश्चन जो है। सो इसके लिए मानते हैं कि एक संरक्षी बल के अंतर्गत किसी कण को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो किया गया कार्य है वो स्थितिज ऊर्जा में अंतर के बराबर है। मान लीजिए ये एक पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट, इसको माने ए, इसको माने बी। ए से बी तक ले जाने में जो किया गया कार्य है डब्ल्यू, वो स्थिति ऊर्जा में अंतर, यानी कि इसको इस प्रकार से आप लिखे हो, इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, तो उसकी प्रारंभिक स्थिति को यू ए, अंतिम स्थिति यू बी, तो ए से बी तक ले जाने में किया गया कार्य, तो उसी प्रकार के इसको वन और टू के रूप में लिख दिया हूँ मैं, यहाँ पे इंटीग्रेट किया गया है एफ इंटू डी आर, ये हो गई वर्क की वैल्यू इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। प्रारंभ में तो स्थितिज ऊर्जा शून्य थी तो इसको हमने ज़ीरो रख दी। तत्पश्चात देखिए यहाँ पे जो यू आर हो जाएगी, ये आर के लिए ले रहे हैं हम यहाँ पे डिस्टेंस को आर माने हैं तो इस प्रकार से ये आर हो जाएगी। सो अनंत से किसी बिंदु आर तक लाने में जो किया गया कार्य यहाँ पे निकाला गया है। अब बेसिकली हम किसी चीज़ को अनंत से ही ला सकते हैं, क्योंकि अनंत पे ही हमको जो है फोर्स की जो वैल्यू है वो हमको ज़ीरो मिलती है, और वहाँ फोर्स जब लगेगा नहीं तब हम उस चीज़ को आसानी से ला सकते हैं। इस वजह से हमने यहाँ पे इनफाइनाइट से आर तक लाने की बात की है, इसको इनफाइनाइट से लानी पड़ेगी। जैसे कि हम एकांक आवेश की बात करते हैं, ठीक उसी प्रकार की कंडीशन इसमें भी होती है। ठीक है, अब तो हमको यू आर की जो वैल्यू है कुछ इस प्रकार से मिलेगी। इसके लिए हमने इसमें माइनस को इस साइड पक्षांतर कर दी है, तो minus infinite to R A जो है इंटीग्रेट हुआ है एफ इंटू डी आर। ठीक है, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान दिए। अब मान लीजिए इसमें कोई कण है पी, ठीक है, एक पर्टिकुलर कण ले लें, ये कोई कण है पी, जिसके लिए हमको ये निकालनी है, क्या निकालनी है, ये ग्रेडियंट वाली जो थ्योरम है इसको पॉसिबल करके दिखानी है या प्रूव करनी है। तो देखिए इस पॉइंट पी है, ठीक है, इस पे जो है तीन बल लगे, ब, ये जो बल निकाले हैं ये बल जो है थ्री डायमेंशनल में एप्लीकेबल हो। कब होगा ये भाई, कि जब वो पॉइंट है वो उसको हम थ्री डायमेंशनल में माने। मान लीजिए वो पॉइंट या कण है वो थ्री डायमेंशनल में है, जिसके axis X axis Y axis और ये जेड एक्सिस हैं। तो ऐसे में हम क्या करेंगे कि जो फोर्स की जो वैल्यू होगी हमको वो तीनों डायरेक्शन में अलग-अलग मिलेगी, और यदि हम उस फोर्स को एक्स डायरेक्शन में एफ एक्स और वाई डायरेक्शन में एफ वाई और जेड डायरेक्शन में एफ जेड माने, तो हम उनके यूनिट वेक्टर्स के साथ एक्सिस, अलग-अलग एक्सिस के यूनिट वेक्टर के साथ एक रिलेशन बना के हम नेट फोर्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो vector F is equal to हो जाएगा I cap F X plus J cap F Y plus K cap F Z, और displacement भी अलग-अलग मिलेगी। एक डायरेक्शन में यूनिट कैप यदि आई कैप है तो उसके साथ रिलेशन बैठाएगा डी एक्स आई कैप की, उसी प्रकार से वाई डायरेक्शन के लिए हो जाएगी D Y J cap plus D Z K cap. So अब देखिए हम इन दोनों को इंटर रिलेट करें, एफ इंटू डी आर की वैल्यू यदि हम निकालें यहाँ से, तो हमको जो है आई इंटू आई यानी कि दो यूनिट वेक्टर्स का जो है जब डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं तो हमको वो वैल्यू मिलती है वन। और जब हम किसी यूनिट वेक्टर्स का या किसी वेक्टर्स का जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमको मिलती है शून्य, ठीक है। सो अब देखिए हम इस अवधारणा का यूज़ कर रहे हैं कि दो, दो यूनिट वेक्टर्स हैं, उनका हम डॉट प्रोडक्ट निकाले हैं तो हमको एक मिल, वन मिलेगी। तो वही किए हैं हम यहाँ पे। सो हमको ये मिल रही है F X into D X, I into I का करेंगे तो ये मिलेगा अपने को वन। इस प्रकार से F x D x plus ये उसी प्रकार से हो जाएगा F Y D Y plus F of F F Z D Z, ठीक है। अब जो देखिए अब क्या कर सकते हैं हम, ये जो इक्वेशन माने हैं, ये इक्वेशन वन, उसमें इस फोर्स की वैल्यू को रखेंगे। अब फोर्स की जो वैल्यू अपन निकाले हैं और डिस्टेंस की जो वैल्यू निकाले हैं, यानी कि जो वर्क की वैल्यू निकाले हैं उस वर्क की वैल्यू को यदि हम यहाँ पे रखें तो इस प्रकार से मिलेगा minus integration F X D X plus D Y F Y plus F Z D Z, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं। सो हम जो निकाले थे उसको अलग-अलग भाग में डिवाइड किए हैं, एफ एक्स, एफ वाई और ये एफ जेड, ठीक है। इसके बाद इन सब का जो है हमने एक्स के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष और जेड के सापेक्ष पार्शियल डेरिवेटिव किए हैं। आंशिक अवकलन निकालने से हमको क्या मिलेगा, देखिए इसका हम करेंगे तो एक्स वाली टर्म का होगा, वाई वाले जेड वाले टर्म का जो है एक्स के अकॉर्डिंग करेंगे तो हमको शून्य मिलेगी। ठीक उसी प्रकार से वाई और जेड के सापेक्ष जब करेंगे तो हमको वाई वाले के सापेक्ष मिलेगी और जेड वाले के लिए जेड के सापेक्ष मिलेगी, ठीक है। तो देखिए इसका करेंगे एक्स के सापेक्ष तो ये हो जाएगी del U upon del X is equal to minus, ये देखिए del upon del X into F X की वैल्यू हमने इंटीग्रेट की है यहाँ पे, तो जब इंटीग्रेट करते हैं तो ये हमको मिलता है एफ एक्स और यहाँ पे माइनस सिंबल लगा हुआ है तो हमने ये माइनस लगा दी है। तो इस प्रकार से हमको de by U upon del by X is equal to minus F X मिली। ठीक है, इस प्रकार से हमने वाई और जेड के लिए निकाली तो हमको del, del by U upon del by Y is equal to minus F Y और de, del, del by U upon del by Z is equal to minus F Z मिली। अब देखिए जो इक्वेशन सेकंड निकाले थे या जो फोर्स की वैल्यू है, मतलब नेट फोर्स की जो वैल्यू कर रहे हैं, नेट फोर्स यानी कि conservative force vector F is equal to I cap into F X plus J cap into F Y plus K cap into F Z, ठीक है। अब हमने F X F Y F Z की वैल्यू जो अभी निकाली थी यहाँ पे एफ वाई एफ जेड और एफ, एफ एक्स, इसकी वैल्यू को हमने रख दी है यहाँ पे। अब यहाँ रख पर रखने के पश्चात हमने क्या किया, इसमें सबसे पहले हमने माइनस को बाहर निकाली, सबसे पहले हमने माइनस को बाहर निकाला तो ये आई, ठीक है। अब इसके बाद हमने की यू को बाहर कर दिया। जब हम यू को बाहर करेंगे तो हमको मिलेगा ग्रेडियंट यू। जो ग्रेडियंट यू जो मिली है उसको हम कुछ इस प्रकार से कन्वर्ट कर सकते हैं, vector F upon equal to minus del U. जो ये जो डेल आई है, इस डेल को हम इस प्रकार से लिखते हैं, my I cap del U upon del X plus sorry I cap del upon del X plus J cap del upon del Y plus K cap del upon del Z. यहाँ पे यू को कॉमन आउट करने के पश्चात वाली जो टर्म ली है ना वो है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि किसी कण की जो स्थितिज ऊर्जा वह राशि है जिसकी दूरी के साथ ऋणात्मक प्रवणता उस कण पर लगने वाले संरक्षी बल के बराबर होती है। ये देखिए, किसी कण की जो स्थितिज ऊर्जा यू दूरी के साथ उस ऋणात्मक प्रवणता उस कण पे लगने वाली, ये ऋणात्मक प्रवणता ये हो गई, लगने वाली conservative force की बराबर होती है। तो हमने ये लिखा, ये ऋणात्मक चिन्ह के साथ। तो इस प्रकार से जो इक्वेशन निकली है वही हमको प्राय प्रूव करनी है। अब बात करें यदि पार्टिकल थ्री डायमेंशनल में न होकर वन डायमेंशनल होती तो क्या होती। सो देखिए, यदि वही पार्टिकल वन डायमेंशनल में होती तो एक्स वाई जेड वाली टर्म अलग अलग लेने की जरूरत नहीं पड़ती, हमको फोर्स की जो वैल्यू मिलती minus del, del U upon del X मिलती बाय डेफिनेशन ऑफ स्थितिज ऊर्जा, potential energy के डेफिनेशन से हमको ये मिलती। और हम potential energy के डेफिनेशन से हम एक और चीज़ जानते हैं कि किसी कण को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य ही स्थितिज ऊर्जा कहलाती है या स्थितिज ऊर्जा के बराबर होती है। तो हमने वही किया है, ये वर्क के इक्वेशन है, F into D X force into displacement, हमने उसी चीज़ को फिर यहाँ पे यूज़ की है। फिर इसके बाद हमने क्या किया कि एक कर्ल की इक्वेशन से हम जानते हैं कि vector F is equal to होता है vector del into sorry cross vector F. So हमने यहाँ से क्या किया कि संरक्षी बल vector F is equal to minus gradient U जो हमने पिछली इक्वेशंस में निकाली है, वहीं से हमने इस चीज़ को आधार माना और इसको हमने क्या किया कि जो वेक्टर एफ है उसकी वैल्यू को यहाँ पे इंटर रिलेट करने की कोशिश की। तो vector F is equal to हम निकाले माइनस डेल यू। अब क्या किए हैं भाई, देखिए यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ को यू को इधर हटा दीजिए, तो किसी भी दो, अ, यूनिट वेक्टर्स का जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं क्रॉस फॉर्म में तो हमको ज़ीरो मिलती है। अब इसका हमने यूज़ किया तो हमको एक्चुअल में जो वैल्यू मिली, हमको जो एक्चुअल में जो वैल्यू मिली वो मिलेगी कुछ इस प्रकार से कि ज़ीरो हम उसको कहेंगे। तो किसी भी कण के लिए या किसी भी वस्तु के लिए जब वो उसकी बात हम कर्ल में करें तो वेक्टर एफ का जो कर्ल मिलेगा या संरक्षी बल का जो कर्व, कर्ल मिलता है वो हमको ज़ीरो मिलती है, ठीक है।